हलो डियर कस्ट्रमर वेलकम बैक आप सभी का स्वागत है बी एस फेशन सुरत की ऑनलाइन होलसेल बिजनस की चैनल में आज हमारी टीम आपके लिए लाए है लेटेस कलेक्शन ट्रेंडी कलेक्शन जो काफी यूनिक होने वाला है जो काफी ट्रेंडी है और मार्किट के अंद करके आपको बताएंगे बलान जैसे कॉटन प्रिंटे है और इस पर जितना भी ब्राइंट शहाण है जए उपन वेडियो बनाते हैं और इसके लावा पाकिस्तानी कलेक्शन हो गया पाकिस्तानी स्टूट्स हो गया उसका भी लाइव वीडियो हमारी टीम आपके लिए बनाते हैं सारीज हो गया बुर्खाबाया हिजाब हो गया यह सारी जितना भी हमारा कलेक्शन है यह देखने के लिए आप हमारे चैनल को एफसाइट बनाया है सारिजवाला.com जी हाँ वापिस सरीपीड करता हूँ सारिजवाला सार डबल एस डबल्यू एल ए डट कॉम सारिजवाला.com यह आप जो एक गुगल के सार्जबार में लिखके भी जा सकते हो गुगल का गुगल ओपन करना है वहाँ पर सारिजवाला डबल एस डबल्यू एल ए डट कॉम जहां पर आप जाओगे तो सिंगल सिंगल पीस हमारा जितना भी लेटेस कलेक्शन है यूनिक कलेक्शन है ट्रंडी कलेक्शन है जैसे पाकिस्तानी हो गया सारीज हो गया कुर्ती बलाजो हो गया प्रिंटेड हो गया बांदेज हो गया बाटिक हो गया लेंगा चोली हो गया सारा कलेक्शन आपको मिल जाएगा अवेलेबल हो जाएगा इन बिट्मिन वापस एक गुड न्यूस बता दूं के और आवर इंडिया शिपिंग फ्री रहेगा जी हां सारिजवाला डॉट कॉम से जो भी बाइ करेंगे सारा का सिपिंग हमने आप लोगों के लिए हमारे कस्टमर के लिए फ्री में रखा है और एक गुड डियूस बता दूं के सी ओ डी जी हां कैस ऑन डिलिवरी भी हमने आपके लिए प्रोवाइड किया है सिर्फ और सिर्फ सारिजवाला डॉट कॉम की शॉपिंग प डॉट कॉम जहां पर ओल करेक्शन फ्री शिपिंग हॉम डिलिवरी होने वाला है फ्री शिपिंग ओल अवर इंडिया के लिए है सी ओडी भी मिल जाएगा सी ओडी पे माल चाहिए वह भी अवेलेबल करा दूंगा उसके लिए आपको विजिट करना है राइटनाव सारिज वाला डॉट कॉम आपको वहां पर जाना है ड्रेस को स्लेक करना है जो भी आपको चाहिए आपका पूरा एड्रेस टाइपिंग करना है पिंक कोट के साथ मोबाइल नंबर के साथ आपका ओडर हमको रिसीव हो जाएगा हमारे टीन जैसे उसको देखेगी एस सून एस पॉस और इसको डिसपेज कर देंगे आपको All over India Free Home Delivery हो जाएगा घर पर Delivery हो जाएका COD । मैं आपको वापस से रिपीट कर रहा हूं, रिमाइंड कर रहा हूं कर रहा हूं कि आपको क्लेक्शन अच्छा लगे, वीडियो अच्छा लगे क्लेक्शन को वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और आपको जिस तरह कलेक्शन लग रहा है जो भी समझ में आ रहा है उसके साब से कुछ कमेंट कर दीजिएगा